कि एगो बाबा वह भगवा पहना हुआ बाबा कहता है कि हम जला देंगे और जो उसको मार देगा उसको हम इनाम भी देंगे, उसके परिवार को भी पालेंगे। तो सही में क्या भगवा पहन करके ये आतंकवादी का घट रोल नहीं अदा कर रहे हैं? वो रिंकिया के पापा गाएगा तो बड़ा बढ़िया हुआ है। नाम शाहरुख खान क्या हो गया? अरे भैया, शाहरुख खान हिंदुस्तान की जान है। शाहरुख खान हिंदुस्तान को के लिए बहुत कुछ किया है। देखिए देखिए फिर वही बात, फिर आप आप भी शाहरुख खान को लपेटने में लग रहे हैं।
शाहरुख खान सही है।
दस तरीके का कपड़ा पहना गया है वहाँ, है एक एक कपड़ा पर। अब मान लीजिए नीला रंग वाला कहे कि जी मेरा पहन लिया, हरा रंग वाला बोले मेरा पहन लिया, तो पूरा हिंदुस्तान हाईजैक करवाइएगा क्या आप?
सर क्या कहेंगे जिस तरीके से पठान मूवी का तमाम जगह विरोध किया जा रहा है, तमाम साधु संत पूरा अयोध्या जो खड़ा हो गया और कह रहा है कि सौ करोड़ हिंदू अब जाग गया, अब भगवा को बेशरम रंग कहना महंगा पड़ जाएगा शाहरुख खान को।
पहले तो हम अपने देश के प्रधानमंत्री गृह मंत्री जी से पूछना चाहते हैं कि एक देश में दो गो भाव चलेगा? अगर आटा कहीं पच्चीस रुपये है तो दूसरे जगह तीस रुपये कैसे बिक जाएगा? अब बताइए कि एगो बाबा वह भगवा पहना हुआ बाबा कहता है कि हम जला देंगे और जो उसको मार देगा उसको हम इनाम भी देंगे, उसके परिवार को भी पालेंगे। तो सही में क्या भगवा पहन करके ये आतंकवादी का घट रोल नहीं अदा कर रहे हैं? कानून कहाँ है? क्या कर रहा है कानून?
आप भी तो आप भी तो हिंदू हैं, आपको भी तो भगवा पहनना चाहिए उस हिसाब से।
क्यों नहीं उसको गिरफ्तार किया जा रहा है? बिल्कुल।
आपने क्यों नहीं पहना है भगवा?
अच्छा, हम पूछ, यानी कि हिंदू होने का मतलब है कि भगवा डाल लीजिए, हैं?
हाँ, तो लोगों की आस्था इतनी आहत हो रही है उस चीज से।
इस, इसको इस ये नहीं नहीं इस, इस इसको इसको आप क्या समझते हैं?
हाँ,
ये किसानों की ताकत है, इसको क्या समझते हैं? नौजवानों की ताकत है, क्या समझते हैं इसको? ये जो है आपको तिरंगा की आन बान शान है। अगर तिरंगा में ये कलरवा हटा दीजिए तो तिरंगा की खूबसूरती बिगड़ जाता है, हैं?
तो ऐसे तो तिरंगा में वो कलर भी आता है ना, वो रंग भी आता है, तो फिर गलत नहीं हुआ क्या?
हाँ हाँ तो, नहीं तो नहीं, देखिए काहे का गलत हुआ भाई? वो रिंकिया के पापा गाएगा तो बड़ा बढ़िया हुआ है। और वो क्या कहते हैं, अक्षय कुमार जब फिल्म आता है तो वो बड़ा बढ़िया होता है। आई खाली नाम शाहरुख खान क्या हो गया? अरे भैया, शाहरुख खान हिंदुस्तान की जान है। शाहरुख खान हिंदुस्तान को के लिए बहुत कुछ किया है उसके।
तो भगवा सनातनों की पहचान है, उसको बदनाम रंग बोलना शाहरुख खान सही है।
हाँ, देखिए देखिए फिर वही बात, फिर आप आप भी शाहरुख खान को लपेटने में लग रहे हैं। वो काहे को बोलेगा भाई? अरे दस तरीके का कपड़ा पहना गया है वहाँ, है एक एक कपड़ा पर। अब मान लीजिए नीला रंग वाला कहे कि जी मेरा पहन लिया, हरा रंग वाला बोले मेरा पहन लिया, तो पूरा हिंदुस्तान हाईजैक करवाइएगा क्या आप? अरे भाई ठीक है, अपना कुर्सिया के लिए आप धर्म की बात करते हैं, लेकिन अब इतना मत गिर जाइए कि रंगमा पर भी बांट दीजिए आप।
साधु संत कौन से राजनीति में है, वो भी तो विरोध कर रहे हैं ना।
साधु
अरे इस इन, कंप्यूटर बाबा भी इन्हीं के कंपनी में भर्ती रहता है, समझ गए ना? इनके पास जितना भी है, अब सब मठ का जांच काहे नहीं हो रहा है? एगो एगो मठ के संत का भी वीडियो वायरल हो रहा है ट्विटरवा पर कि उसके साथ क्या क्या कुकर्म वो लोग किया है, वो बेचारा रो रो के कह रहा है, लेकिन उसका जांच करने वाला कोई नहीं। कहे सैया भइल कोतवाल डर काहे का, कहे कि जिस वही आसाराम बापू जो झांसाराम बापू बन गए, उन्हीं का तारीफ न प्रधानमंत्री जी करते थे कि आहा अलौकिक शक्ति के मालिक हैं आसाराम जी, इनके नज़दीक आने से एक अलग पुंज मिलता है और पुंज की प्रतीक से शक्ति का एहसास होता है।
नहीं आप ठीक है,
तो ऐसा शक्तियाँ का एहसास हिंदुस्तान को नहीं चाहिए।
नहीं आ, आप जब से हरा धारण कर लिए हैं, आप भगवा को लेकर आपका अंदर जो आक्रोश वो दिख नहीं रहा है।
नहीं, देखिए, भगवा हमारे लिए सम्मानित है, हम हिंदू हैं, हम पूजा पाठ करते हैं।
हाँ, तो भगवा बदनाम रंग है क्या?
नहीं नहीं,
बदनाम रंग मानते हैं आप?
तो गाने का नाम क्यों रखा गया है सर, क्यों रखा हुआ है?
अरे काहे जब वो तो गाना का नाम बदनाम रंग है भाई। देखिए, मिला जुला के जो है ना, बात यहाँ पर ये है कि चाइना जो घटना, चाइना के द्वारा जो एल ए सी पे घटना घटा, वो घटना भी एक सप्ताह बाद बताया। आज जैसे ही विपक्षी और हमारे नेता बैरिस्टर साहब आवाज़ उठाए हैं, वैसे ही लग गया बे, बेशरम रंग में। अब रंग के ऊपर लोगों को डाइवर्ट कर रहा है कि लोग इनसे पूछे नहीं प्रधानमंत्री जी से कि कि प्रधानमंत्री जी आपका लाल आंख कहाँ है?
मतलब आप कह रहे हो,
छप्पन इंच का सीना खाली विरोधी को कुचलने के लिए है। आ, आ, वहां पर जाके लड़ेगा किसान का बेटा, नौजवान नौजवान जाके मरेगा लड़ेगा।
तो अमित शाह ने उस पर बयान दिया तो था कि जब तक मोदी सरकार है तब तक कोई भी आंख उठाकर नहीं देख सकता, कुछ नहीं हो सकता है।
अरे तो उनके कहने से नहीं चलेगा, वो कैसे भूल जाते हैं कि देश हिंदुस्तान है भाई, वीरों से खाली नहीं पड़ा है धरती, एक से एक बेटा है, फांसी के फंदे को भी चूमेगा, लेकिन लोकतंत्र को बचाने के लिए और अपने देश की एकता भाईचारा को बचाने के लिए अनवरत संघर्ष करता
हाँ हाँ,
तो शाहरुख खान का डायलॉग था, कुर्सी की पेटी बांध लीजिए मौसम बिगड़ने वाला है, तो क्या शाहरुख खान जानबूझ के मौसम बिगाड़ रहा है देश का?
रहेगा। <laughs> नहीं नहीं नहीं, देखिए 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 शाहरुख खान जब आप उसको मैं हूं ना देखिएगा ना, राम नाम है उसमें, मैं हूँ मैं हूँ ना, उसमें राम नाम से आया है। कितना बढ़िया रोल किया है, देश का बेटा बनकर के, जांबाज बनकर के दुश्मनों के सीना को छलनी करने का काम किया।
लेकिन सौ करोड़ हिंदू तो अब खिलाफ में उतर आया फिल्म के, लोग कह रहे हैं।
फिर आप लोग भी भाजपाइये हो गया है लगता है, भाजपाइये हो गए हैं।
बॉयकॉट कर दीजिए ना, हिंदू है तो बॉयकॉट कर दीजिए,
नहीं, हम तो देखेंगे पहला शो, पहला शो देखेंगे।
पहला शो ही देखेंगे। हाँ,
और हिंदुस्तान का जो है ना तीस से पैंतीस परसेंट जो है जो अंधभक्ति को गोबर भक्ति में लगा हुआ है, बाकी तो भैया उसके खिलाफ ही ना है।
नहीं तो साधु
आई फिल्म जो है सुपर डुपर हिट हो जा रहा है।
साधु संतों की बात आप नहीं मानेंगे जो ऐलान ऐलान किया गया, कहा कि चमड़ी उधेड़ देंगे, थिएटर में आग लगा देंगे।
अरे साध सा, सा, साधु संत का काम क्या है? अरे साधु संत मुफ्ती मौलाना साहब का काम क्या है भैया? अमन चैन कायम रखना, सुख सुख शांति की बात करना, भगवान और अल्लाह से दुआ करना कि भाई हमारा देश अमन चैन बना रहे, नौजवानों को नौकरी मिले, महंगाई ख़त्म हो जाए, हर चेहरा पर मुस्कान हो, ये मांग उनको करना चाहिए। लेकिन वो साधु नहीं, साधु के भेष में रावण है, साधु के भेष में सवाधु है। यही साधु सब जो है अभी जेल में बंद भी है।
अगर शाहरुख खान की जगह कोई और होता तो विवाद होता।
मतलब ही नहीं। अक्षय कुमार आता था, हम प्रधानमंत्री जी जाते कि हम कि आज रात में हम मशरूम खाए हैं, कल जो है अब ये खाएंगे, वही इंटरव्यू हुआ होता।
अच्छा, हाँ मतलब
नहीं, मनोज तिवारी को इन मामलों में आप लोग क्यों घसीटते हैं? आपका अक्सर बयान देखते हैं कि भगवा को लेकर मनोज तिवारी को घसीट रहे हैं।
देखिए मनोज तिवारी से लगाव ना, वो भी पूरबिया, हम भी पूरबिया, वो भी बिहारी, हम भी बिहारी,
अच्छा,
हाँ
लेकिन वो गड़बड़ करेंगे तो, तो हम बोलेंगे ना, इतना तो हमारा फर्ज बनता है कि भाई आप गड़बड़ कर रहे हैं,
हाँ
क्या गड़बड़ कर दी है?
क्या सांसद है, क्या गड़बड़ करें?
हैं? अब लीजिए उस सांसदों के क्षमा क्षम करते हैं भगवा डाल के जब कन्हा पर कि देश बियर पी के करेला क्षमा छम छम छम, तो वो घड़ी कैसन लगता है आपको? है उस घड़ी भगवा का अपमान नहीं होता है? तो भैया कपड़ा कपड़ा अपनी जगह है, आ, आ जितना बाबा सब लपेटले रहता है
तो कपड़ा भी तरीके का पहनिए ना आप भगवे में अगर आप
तो बिकनी बिकनी पहन के
नीचे से ऊपर तक,
तो बीजेपी
भगवा पहन रहे हैं, इसका तो आपको भी खराब लगेगा ही कि भगवा का कहीं ना कहीं अपमान है।
नहीं कहीं अपमान नहीं है।
हम्म।
देखिए साधु से मत पूछिए जाति, पूछ लीजिए उसका ज्ञान। अब पड़े रहने दीजिए म्यान को, उठा लीजिए तलवार।
फिर तो आप
आप जब से
हम हम तो हम हम तो हरा नहीं नहीं हम हम हरा रंग, हम हरा रंग डाल के भी हम कहते हैं मौसम दीन न दीन हिता तुम समान रघुवीर, अस बिचारी रघुवंश मनी हरहु विषम भव पीर।
देशद्रोही नहीं हो रहे, आप उनका सब समर्थन नहीं कर रहे हिंदुओं के,
ये लोग जो है भगवा डाल के भी जो है ना रावणों जैसा व्यवहार कर
तो आप
नहीं, आप जब से
रहे हैं।
देशद्रोही हो गए ना।
ओवैसी की पार्टी में गए हैं, आपके अंदर का वो हिंदुत्व वाला खून जो है वो खत्म हो गया क्या?
नहीं नहीं, सौ परसेंट असली हिंदुत्व वाला खून जो है ना ओवैसी के पंडित में दौड़ रहा है।
दौड़ रहा है
अब बाकी सब तो लालची खून है कि सत्ता के लालच में जो है ना, बाबा का देखने ना दवाई की कंपनी बंद हो गया, बाबा भी तो लंगोट डाल के ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते रहते हैं।
कौन बाबा?
कन्या बाबा, रामदेव बाबा जिसका नाम है,
रामदेव।
योग गुरु विश्व विश्व में डंके हैं।
अरे होगा होगा भैया, अभी नेपाल ने बैन लगा दिया है उनके दिव्या फार्मेसी पर। तो ये सब देख क्या है, खाली पैसवा कमाई के चक्कर में आप देश को बेवकूफ।
हम्म
ये बाबा ना है जो कहा था तीस रुपये तेल चाहिए कि नहीं चाहिए, बोला था ना, लेकिन आज कोई देगा ही जवाब?
हम्म
नहीं देगा, ताकि अपना धंधा चलाना था।
तो शाहरुख खान को ठीक है आप देशभक्त मानते हैं, क्योंकि विरोध तो अब पूरा हो रहा है, अब तो मुश्किल लग रहा है कि कोई हम्म
कोई विरोध नहीं है, कोई विरोध नहीं है। हम आपको, आपका टिकट हम बनवाएंगे, आप लोग आइए, पहले शो देखेंगे और देखिएगा कि कितना मारा मारी रहता है वहाँ पर, इतना भीड़ रहेगा ये फिल्म देखने के लिए।
अच्छा
फिल्म तो समझिए कि हिट हो गया। हमको तो लगता है कि कहीं भाजपा का इसमें सेटिंग वेटिंग तो नहीं है इससे।
भाजपा इसमें क्या कर रही है?
<laughs> अरे सेटिंग ही भी हो सकता है भाई।
हाँ
चाइन चाइना का मामला दबाना था, महंगाई का मामला दबाना था, समझ गए ना। इधर लोकसभा में जो है बहस नहीं कर रहे हैं। हमारे देश का फौजी मजबूत है, लेकिन सरकारें का इच्छा शक्ति कमजोर है।
हाँ तो उन्हें क्या फिल्में ही मिलेंगी क्या टारगेट करने के लिए?
अरे उनको तो जो मिल जाए उसको टारगेट कर देंगे। जब देश के प्रधानमंत्री जी कह देते हैं कि हम कपड़ा देख के पहचान लेते हैं, तब क्या उम्मीद करते हैं बताइए
हाँ
नहीं, विरोध से शाहरुख खान की सेहत पे क्या असर पड़ेगा?
ना। कोनो असर नहीं पड़ रहा है। शाहरुख खान मस्त है, वो कह दिया ना कि जो पॉजिटिव रहेगा वो जिंदा रहेगा।
हम्म
तो भैया हम सब पॉजिटिव लोग हैं, देश को मजबूत रखेंगे, देश को जिंदा रखेंगे, देश के लोगों के चेहरे
तो
लोग कह रहे हैं शाहरुख
पर मुस्कान रखेंगे।
देशद्रोही तो आप भी हो गए, आप हिंदू होकर भगवे जब समर्थन नहीं कर
डरे हुए हैं।
अच्छा, आप हमको सर्टिफिकेट दीजिएगा, हमको सर्टिफिकेट दीजिएगा, वो वो लोग सर्टिफिकेट बांटेगा जिसका बाबा दादा बुलबुल पर घूमता है।
रहे तो कह रहे हैं देश देशद्रोही हो जाते हैं वो तो। हाँ। हम्म
हमारा बाबा दादा फांसी के फंदे को चूमा है, तो हमको उससे सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है।
चलिए आखिरी सवाल लेते हैं। लोग कह रहे हैं कि शाहरुख खान जो है वो काफी डरे हुए हैं अपनी फिल्म को लेकर के कि पता नहीं फ्लॉप ना हो जाए।
आप लोग अलगे वो प्रोपेगेंडा उड़ा देते हैं भैया कि डरे हुए। शाहरुख खान आपको डरने वाला लगता है? काहे को डरेगा भाई? जो सच्चा हिंदुस्तानी होगा वो बिल्कुल नहीं डरेगा, सच की राह पे चलेगा, सच्चा काम करेगा।
तो मॉब तो बड़ा है ना विरोध करने वाला।
और वो अपने काम ना काहे का बड़ा है, कोई बड़ा बड़ा नहीं है। देख नहीं रहे अब राहुल से कितना घबरा गया है कि कोविड को अभी ला दिया, कोविड को अभी ना ला दिया।
हम्म वो तो वो तो पूरे विश्व में है ना, विश्व में है वो तो, आप केवल इसको क्यों टारगेट कर रहे हैं?
नहीं, इन सब के पीछे बीजेपी।
काहे आप भूल जाते हैं कि यही दिसंबर का महीना था, ट्रंप आ रहा था, वही पप्पू पप्पू कह के उसको फेल कर दिया कि भाई कोरोना लेके आ रहा है, कोरोना लेके आ रहा है, तो कोई नहीं माना। आ, अभी कोरोना उधर लोटपोट हो रहा है। अगर इनको रोकना है तो हवाई जहाजवा को रोक देते ना, तो हवाई जहाज को नहीं रोकेंगे।
तो आप मूवी देखेंगे कुल मिला के परिवार के साथ?
सौ परसेंट देखेंगे, सौ Percent final.
अच्छा।
और आपको भी हम दावत देते हैं, चलने का मन होगा तो कह दीजिएगा, टिकट कटवा देंगे।